हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग के साथ नाश्ते की बहुत ही Healthy और Tasty recipe शेयर करने वाली हूँ। और इस नाश्ते को बनाने के लिए हम लोग सिर्फ एक चम्मच तेल का यूज़ करेंगे। तो चलिए इस Healthy Breakfast Recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चावल ले लिया है। ये मोटे वाले चावल है जिसका यूज़ इडली या डोसा बनाने के लिए होता है। साथ में मैं ले रही हूँ एक चौथाई के लगभग urad dal, इसे भी इसी में डाल ले रही हूँ। और सेम क्वांटिटी में मैं chana dal भी ले रही हूँ, इसे भी इसमें डाल दूँगी। और एक चम्मच मेथी के दाने। तो अब मैं इसमें पानी डाल के पहले इसे धो लूँगी अच्छे से। और इसे धोने के बाद हमें लगभग चार से पाँच घंटे के लिए इसे भिगो के ऐसे ही छोड़ देना है। तो पाँच घंटे बाद हमारे जो dal chawal है वो बहुत अच्छे से फूल गए हैं। और अब हमें इसका एक बैटर रेडी करना है। तो इसे मैं मिक्सिंग जार में डाल ले रही हूँ और जार में डाल के इसका हमें एक स्मूथ बैटर रेडी करना है। तो यहाँ पे हमारा बैटर रेडी हो चुका है और अब मैं इसे एक बोल में निकाल ले रही हूँ। हमें इस बैटर को फर्मेंट करना है, तो उसके लिए मैं इसे ढक के लगभग तीन से चार घंटे के लिए छोड़ दूँगी। तो बैटर हमारा बहुत अच्छे से फर्मेंट हो गया है। तो अब इसे बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग डेढ़ चम्मच क्रश किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी हींग, एक चम्मच नमक और एक चम्मच के लगभग बेकिंग पाउडर और इन सभी को डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो बैटर को हमने अच्छे से मिक्स करके रेडी कर लिया है और इसे हम लोग स्टीम करके बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने एक गहरा बर्तन ले लिया है, आप लोग इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी और एक स्टैंड भी रख दिया है। और अब मैं इसे ढक के पानी को गर्म होने दूँगी। तो पानी यहाँ पे गर्म हो गया है। तो यहाँ पे मैंने एक थाली को अच्छे से ग्रीस कर लिया है और इसे मैं स्टैंड पे रख दूँगी। तो इसे बिल्कुल केयरफुली करें आप लोग। और अब जो हमने बैटर तैयार करके रखा है उसे इसमें डाल लेना है। हल्का सा इसे हिला ले रही हूँ जिससे कि ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए। और अब हमें इसे ढक के लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक पका लेना है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट बाद एकदम अच्छे से पक गया है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। तो ये एक टूथपिक लगा के देखा है मैंने, तो एकदम क्लीन निकल रहा है। तो मैंने इसे निकाल लिया है और अब मैं इसे पीसेस में कट कर लूँगी।
तो इस तरह से कट कर लेना है। और अब हमें इसके लिए तड़का रेडी करना है। तो उसके लिए मैंने एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल ले लिया है। उसमें मैंने डाला है सरसों के दाने, हरी मिर्च और करी पत्ता। यहाँ पे आप लोग तड़के में सफ़ेद वाली तिल भी यूज़ कर सकते हैं। तो तड़का हमारा रेडी हो गया है। तो इसे इसके ऊपर ऐसे डाल लेना है। और अब मैं ऊपर से डालूँगी थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो ये हमारा Healthy और बहुत ही ज़्यादा Tasty नाश्ता रेडी है। ये देखिए, मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये। इसे आप लोग दाल चावल से बना dhokla भी बोल सकते हैं। और हमने इसमें chana dal डाला है तो उसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा Tasty भी बना है। तो अगर आप लोग इसे नाश्ते में बनाना चाहते हैं तो आप लोग दाल और चावल को दिन में एक दिन पहले भिगा सकते हैं और रात को उसको पीस के और नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप लोग इसे बना के रेडी कर सकते हैं। तो इस नाश्ते को आप लोग हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं, या फिर उत्तपम के साथ जो हम लोग टमाटर की चटनी बनाते हैं उसके साथ भी ये बहुत ज़्यादा Tasty लगती है। तो आप लोग भी दाल और चावल से बने इस ढोकले को बना के ज़रूर ट्राई करें। I hope आप लोग को ये recipe पसंद आएगी। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you. Thank you for watching my videos.